वेलकुम तो टार्गेट सरकारी नौकरी बात करेंगे एल्टी ग्रेट एक्जाम की अभी लास्ट फिफ्टीन डेज में आपको क्या करना है और इसकी एक्जाम डेट आपको कंफर्म ही नहीं हो पा रही है वी तक आप बार बार मेसेज कर रहे हैं कुछ इमेजिस भेज रहे ह यह सच है क्या नहीं है एक्जाम डेट बढ़ेगी इस तरह के सवाल आपके हैं ठीक है तो बात करेंगे यह नहीं की और अनकैडमी लर्निंग आपके जो वीडियो लेसन हैं कोर्से से उनके लिंक डिस्क्रिप्शन में रखे हुए हैं जिनको देखना है आप देख सकते हैं हैं बहुत ज्यादा वीडियो बना जी गए एक्सोड़ी पर आवेलेवल नहीं हैं तो प्लीज अपसे रिक्वेस्ट है सब सभी से बोलता हूं यह चीज में लेकिन सब ने देखा नहीं वीडियो को आपकी मरजी है आप उठाएंगे फायदा जिनों ने देखा होगा उनको किसी ना किसी एक्जाम में जो है आपको फायदा मिलेगा जरूर देखिए जीएस का कोई और चोर नहीं होता है इसलिए हम जो है पूरा जो कंप्लीट कवर करते हैं उसको आपने देखा ही होगा जो भी कोई कुश्चन में पढ़ाता हूं या बताता हूं आपको तो उससे सद्री फार जो भी क्यूं आठ यूड़ है हों में साथ में लेता हूं क्यूंकि ऐसे ही कुश्चन बनते हैं जीएस बेखReally कि समदर्शी की तरह कहीं से किसी बी छोड पर पहुंच सकता है कोईfeeding भी ठीक है तो यह को पढ़ने का है एक बार जो भी आप पेपर देने वाले हैं उनके लिए भी चलिए पहले एक्जाम डेट को कंफर्मेशन करिए देखिए यह इमेज तो काफी पहले ही आ चुकी है मैंने वीडियो बनाया नहीं था इसके उपर बटा फिर भी इमेज मुझे भीज रहेंगे तो यूपी पेसी के लिए परिक्षा यूभी पेसी के लिए तो एहम है ही उससे ज्यादा तो आपके लिए खास है यह परिक्षा वो क्यूं है या आप जानते ही है ठीक है जह साथ साथ सट्वेकेंसी हैं और ऐसी परिक्षा अभी तक तो मेरे खायल से नहीं हुई ना मैंने देखी हो भी इतने चाहिए थे दो महीने पहले एक वीडियो बनाया था मैंने एल्टे ग्रेट को कैसे क्वालिफाइ करें एक महीने के स्ट्राटेजी थी वो अभी आखरी 15 दिन रहा गया है उनतीस जुलाई को ही पेपर है डेट कंफर्म कर लीजिए पहले से ही कंफर्म है लेकिन आपकी जो ह कि अब तैयारी है हो ही रही हैं यहां देखिए सब बताया जा चुका है तो अब तैयारी जो है अपनी जो है नेसमीर है क्योंकि आपने से बहुत लोग आप उतना पर प्रेट में प्राइवेट स्कूल में कुछ हैं गवर्मेंटे स्कूल में तो वक्त नहीं मिल होगा उसक तो पंदरा दिन में आपके त्यारी कैसी होनी थी यह डेट का कंफर्मेशन हो गया 29 जुलाई है तो पंदरा दिन बचते हैं आप क्या कर रहा है आपको इसी के बारे में बात करेंगे सुनिए इसको तो देखिए अब जो एल्टे क्रेट का आपने त्यारी की होगी मैं बताये तहूं पैटर उसको फिर से एक बार जीएस आपको 150 नंबर का पेपर होना है आपका जिसमें जीएस के 30 कुशन रहेंगे और में सब्जेक्ट जो आपका कंसर्म सब्जेक्ट है उसके 120 मार्क से कुशन है जिसे कि आप म्यूजिक को मान लीजिए या कला को मान लीजिए या फिर सोचल साइंस को मान लीजिए ठीक है उन सब के 120 कुशन होंगे जो सोचल साइंस वाले हैं उसमें आपको चारो सेक्शन के कुशन दिये होंगे चारो सेक्शन में से कोई दो सेक्श सब्सक्राइब कुछ थैप सब्सक्राइब कर अब यानि दो कुछ एट लगाने का मतलब था 300 क्योशन देरी और उसके साफ से गई 8-9000 क्योशन के आसपास पहुंच रहे थे अभी तक तो आपके 7-9000 क्योशन complete हो जाने चाहिए थे बट ऐसा हुआ ही नहीं होगा बहुत से कम लोग बहुत कम लोगों नहीं गौर दिया होगा इस चीज़ पर तो प्रैक्टिस हैट हो सकते हैं किसी के पास हो या नहों तो कुछ प्रैक्टिस हैट जो available थे TGT PGT के लिए मैंने कहा था कि कुछ वेबसाइट पर मैंने अपने डाले भी हैं वो टार्गिट सरकारिनौक्री.com पर तो PGT के जादा है TGT के कम है तो जैसे भी है सब्जेक्ट पूरे करने कुछिश की गई है जो अबलेवल नहीं हो नहीं डाल पाए है ठीक है लेकिन जो है उनको डाला हुआ है तो उनको आप कर लीजे questions वहां से मिलेंगे आपको बहुत सारे questions वहां include किये गए हैं उनको देखेंगे दूसरा प्रैक्टिस आट आपको लगा रहे होंगे उन्हीं प्रैक्टिस आट को फिर से revise करिए दुबारा दुबारा करिए उनको ठीक दूसरा जो main subject कि आप जो तयारी कर रहे होंगे उन बुक्स के पीछे आपको जो हर चैप्टर वाइज स्लेबस के एकॉर्डिंग तो नहीं होगा हर को में लेकिन जो चैप्टर आप पढ़ रहे होंगे उन चैप्टर के पीछे MCQ दे रख्योंगे तो उन MCQ को आपको लगाना है हर चैप्टर के MCQ को जो main subject की बात क उनको भी अभी आप कर लेंगे तो आपका जो है काफी chances रहेंगे ये exam crack करने की 15 दिन है 15 दिन में आपको जो है जो थियोरी है उसकी थियोरी अब नहीं पढ़नी है थियोरी बंद कर दीजिए अब जो MCQ है जितने भी resources आपके पास मिल रहे है source है पढ़ने के लिए जो भी आपने ले रखे हों GS के लिए हो जीस के लिए बुक्स वगएर होंगी आपके पास MCQ की वुक होंगी ठीक है तो GS वहां से पढ़ने हैं फिलाल आपको ठीक है थियोरी वगएर उठा कर दिजिए एक साइट को और जो बाकि हम जो करा रहे हैं अभी अभी वन लाइनर भी करा सारे एक वो है और एक UPGK का करेंट अफेर्स आज ही डालेंगे बाकि जो करेंट अफेर्स वो भी कर देंगे उसको यह कुशन आप तक पहुंचने जरूरी हैं तो फुल मिलाकर यह है कि आपको MCQ करने हैं सारे के सारे देख लीजे अभी 15 डेज में कुछ भी नहीं बिगड करना है उसका अगर नहीं आ रहा तो देख लीजे ठीक है एक बार ऐसे देख देख के कर लीजे सारे MCQ को अगर वह आप नहीं आ रहा हैं एक कुशन आपने करा ठीक है कि पंचायती राज विबस्ता कब लागू की गई या सबसे पहले किस जिले में किस राजे में लागू क आपको नहीं मालू में इसका आंसर तो आंसर पहले देख लीजे उसका टाइम वेस्ट मत करिए कि जहन पर जोर में डालिए आप आंसर देखिए उसका और टिक लगाई उसको कि हाँ ये नागोर जिले में होई थी राजस्तान के पहली बार लागू जो है देश में इस तरह पर ही शाम ये सुबह को अपना गया बना लिए उसमें क्या करेंगे आप और इन शुबह को बिना देखे करने यह जो आप्शन साब ने सुबह देख सिर्फ यह कुछ न पुछ नद रहे होंगे तो आप इनको बिना देख यह लगाने की कोशिश करेंगे तो याद हो कुछ चीज नहीं सुनी आ आपने एक बार पढ़ीárias वो याद नहीं हुए भी वो टिश चीज तो यह क्या थी यह बार आपने में थीन चार बार की तो यह प्रैक्टिसी तो किया आप बिड़ार यÑ जाहिए बार बार उसको रिपीट कर जा रहे हैं, मतलब मान लीजिए, पांच मिनिट में आप उसको दस बार बोला, तो यह रटना है, तो ऐसे नहीं करना है, आपको आपने जैसे एक कोशन आज देखा है यह वाला, तो मान लीजिए इस कोशन को एक दिन में पांच एच्छे बार, मत प्रैक्टिस नहीं करेंगे, तो कुछ नहीं होने वाला, किसी भी एक्जाम में समझ लीजिए भी, पंदरा दिन में ही एक्जाम क्रैक हो जाते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, देखे, आप अपने सब्चेक्ट में महारत हासिल कर रखी होगी, आपने जैसे भी पढ़ा होगा, आ आपने देखिये, 12 से पढ़ते हैं, 12 के बाद में ग्रैजुशिन क्या है, PG किया है, PG के बाद B.A.T. भी क्या है, वहां भी बहुँ सारे ऐक्जाम दे होंगे, तैयारी भी कियोगी, बस आपको क्या है, आपने उनकी तैयारी कि क्या प्रैक्टिस ही नहीं की, प्रैक्टिस म आपने जैसे exam आये तो exam से 1 मेंना पध़ना चुरू कर दिए तो पास भी in पहिंब पेपरमें उससे पहले जलदी करते हैं तो पास भी हो जाती है कैसे ito मरता क्याऎ ना करता अब धकिम होल चुलाइक पिर सबक्ते हैं उनमें आती है वो energy लेकिन जो competitive exam वाले जो आपके paper होते हैं इसमे energy नहीं आती है आप सोचते हैं कि यार अब तो 15 दिन बचें आप नहीं हो पाएगा पता नहीं कहां से question पूछ लेगा ऐसा गलत है कहना 15 दिन बहुत important रखते हैं last के दिन में अगर हम पढ़ाई ना करें किसी वहा始ए नहीं ने ओपाएगा ये अगले साल देखेंगे अगले साल किसको पता है कि अवेकेंसी फिर याएंगी 15 दिन में 15 दिनमे 15 ही राते हैं ठ्यक है 24 गंटे का समय एक दिन पूरा बहुत कुछ कर सकते हैं बहुत ही कुछ कर सकते हैं इसमें जो practice है ना बार-बार questions को तो देखिए, एक ही question को बार बार देखिए, एक दिन में कई बार देखिए इस question को, ये कर लेंगे, इतना कोई जहन पर ऐसा कोई बोजा उठाने वाली कोई मेहनत मशाकत नहीं है कि नहीं हो पाएगा, ठीक है, बोजा उठाने से at least कमी मेहनत लगेगी इसमें, तो इसलिए कह के भी दूँगा आपको, one-liner में इस भी ने बनाए थे, क्योंकि मैंने comment देखा था, मैंने एक बार कहा था, आप से की one-liner में बनाऊँगा, लेकिन आपने मना कर दिया कि one-liner की जरूत नहीं है, options की थूरू चाहिए, तो option की थूरू, जबकि one-liner में आपको ज्यादा question मिल सक करते थे, ठीक है, फिर भी मैं आज से one-liner बना रहा हूँ, और कई सारे बनाऊँगा, तो उपन को देख लिजेगा, जो भी questions, जैसे अभी कल कि मैंने video बनाया था, current affairs का, उसमें कुछ दिक्कत थी, एक question की, तो मैं discuss करूँगा, उसी को, ठीक है, तो जो question आपको लगता है, answer उनका mismatch हो रहा है, आपके according और मेरे according, तो comment में लिख देंगे उसको, उसको next video में discuss कर लेंगे, ठीक है, चलिए, इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, तैयारी अपनी अच्छे से कीजिए, और best of luck, आपके exam के लिए, ठीक है, हर किसी exam की strategy यही होनी चाहिए, आपकी, म प्रफेशन मानता हूँ मैं इसको, ठीक है, आप nation builder हैं आप लोग, आगे जहां भी जाएंगे, जहां भी पढ़ाएंगे, चाहें private college में, school में, कहीं भी या government college में, तो आप क्या करेंगे, देश में जो इतने भी बच्चे पढ़ रहे हैं, वही आगे future बनने वाले हैं, वही engineer बनेंगे, doctor बनेंगे, IS बनेंगे, सब कुछ वही बनने वाले हैं, तो उनका backbone आप है, आप उनको पढ़ाएंगे, अगर आप ही सही नहीं है, आप काई concept सही नहीं है, आप ही तयार नहीं है उस subject को लेकर, जो आप पढ़ाने जा रहे हैं, उन college में, school में, जिनके लिए exam पास करेंगे, तो उनको क्या बनाएंगे, वो भी ऐसे ही निकलेंगे ना फिर, उनको भी ऐसे ही बठकते रहेंगे तयारी के लिए फिर बाद में जब इस level पर पुचेंगे आपके जैसे level पर, तो आपको ऐसा बनाईए कि आप दूसरों के काम आ सकें, मतलब, nation build, build up करने म आपका बहुत जादा योगदान हो, ठीक है, at least ऐसा तरीका तो आप दूसरों को दीजिए ताकि वो पढ़ सकें, यही चीज़ी कहने है आपसे, तो इस वीडियो में इतने रहें देते हैं, काफी लंबा हो गया, thank you